हाय गाइस, मेरा नाम है संचित और आप देख रहे हैं TechBar और आज आप लोगों से मैं बात करने वाला हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। अगर गाइस कोई भी मैं चाहता हूँ जो टेक्नोलॉजी पॉपुलर हो जाए वो है smart watch. मैं भी एक smart watch पहनता हूँ, बस वीडियो में नहीं पहनता क्योंकि इसमें फ़ोन आते रहते हैं, नोटिफिकेशन आते रहते हैं, तो आप लोगों को डिस्ट्रैक्शन होती है। बाकी smart watches जो है मेरे घर में सारे यूज़ करते हैं, मैंने सबको ज़बरदस्ती एक पहना रखी है। इसके इसके पीछे बहुत सारे इंपॉर्टेंट रीज़न है। अगर मैं आज का सिनेरियो लेकर चलूँ, कोरोना वायरस की वजह से बड़े से बड़ा आदमी अपना बिजनेस बंद कर कर घर पर बैठा है, तो यहाँ से हमें एक सीख ले लेनी चाहिए कि हेल्थ is wealth. अगर आपके पास आपकी जान, आपकी हेल्थ अच्छी खासी है, तभी आप लॉन्ग टर्म तक अच्छा कमा सकते हो। और मैं एक और बात आप लोग को बता देता हूँ कि जो हम इतनी फास्ट लाइफ जी रहे थे, अब जैसे ही सब स्टॉप हो गया, आपको महसूस हुआ होगा कि यार आपकी बॉडी में कितने चेंजेस है, आप कितना मतलब काफ़ी बार ऐसा होता है कि हम बीमार फील करते हैं बट हम डॉक्टर के नहीं जाते क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं होता, जॉब से कोई भी छुट्टी नहीं लेना चाहता, कोई भी अपने काम से छुट्टी नहीं लेना चाहता। तो ये ना एक हेल्थ बहुत ही अंडररेटेड टॉपिक रह जाता है और कोई भी इस पर ध्यान देना चाहता नहीं है। आज मैं आप लोग को smart watches की अहमियत समझाऊंगा और मैं ये नहीं कह रहा कि स्टूडेंट्स को भी खरीदनी चाहिए। अगर आपकी एज 21 से नीचे नीचे है तो आपको एक smart watch की नीड नहीं है। काफ़ी चांसेस है कि आप ऑलरेडी हेल्दी होगे, आपका हार्ट बहुत हेल्दी रहेगा, आप स्ट्रेस कम में होंगे। बट अगर आपने रिसेंटली जॉब ज्वाइन की है, आपका बहुत बड़ा बिजनेस है या फिर आपका नॉर्मल बिजनेस है और आपको कहीं ना तो कहीं हार्ट डिसीज रहती है या फिर स्ट्रेस में रहते हैं, तो आपको एक smart watch पे इन्वेस्ट करना चाहिए अपनी एक अच्छी हेल्थ के लिए और अपनी फैमिली के लिए भी, क्योंकि अगर आप नहीं रहोगे तो सब परेशान रहेंगे। तो ये एक छोटा सा, I know थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट है, बट इसके पीछे बहुत ज़्यादा सेंस बनेगी जैसे मैं वीडियो को आगे स्टार्ट करूँगा। अब मैं आप लोग को एक आर्टिकल दिखाता हूँ A H A journals dot O R G का। इसके अकॉर्डिंग जो है 54.5 मिलियन इंडियंस जो है, मतलब अगर किसी की मौत होती है, चार बंदों की मौत होती है, उनमें से एक जो है हार्ट डिसीज़ की वजह से होती है। लाइक इतने सारे लोग जो है हर साल मरते हैं सिर्फ और सिर्फ हार्ट डिसीज़ के ऊपर। और वहीं पे अगर मैं बताऊं आप लोग को, अगर आपके पास एक अच्छी लेटेस्ट smart watch है तो आप अपने रियल टाइम में हार्ट को अच्छी तरीके से स्कैन कर सकते हो, अपने हार्ट बीट का मेजरमेंट रख सकते हो। और जो लेटेस्ट apple watch 5 सीरीज है उसके अंदर तो ई सी जी भी आप अपने वॉच के थ्रू ही कर सकते हो। लाइक इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी है ये। और वहीं पे मैं आप लोग को एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात बताना चाहूँगा, अगर आप एक apple watch रेगुलरली पहनते हो और अगर आपको बाई चांस हार्ट अटैक आने वाला हो तो apple watch आपको एक नोटिफिकेशन दे देगी। आप उस टाइम पे अपने डॉक्टर के पास या फिर हॉस्पिटल में जा सकते हो और काफ़ी लोगों की जान बची है, ऐसा बताया गया है एप्पल के थ्रू। तो ये चीज़ बहुत ही बड़ी आ जाती है। और वहीं पे अगर मैं आप लोग को बताऊं, जैसे कि फॉर एग्जांपल, जैसे कि मैंने आप लोग को फास्ट लाइफ का एग्जांपल दिया था, अगर आप देख रहे हैं कि आपकी हार्ट बीट में चेंज आ रहे हैं, काफ़ी बढ़ रही है या फिर घट रही है, तो उस टाइम में आपको खुद से आइडिया लग जाएगा कि हाँ भाई मुझे स्मोकिंग अब क्विट कर देनी चाहिए या फिर थोड़े दिन के लिए रुक जाना चाहिए या फिर जो फास्ट फूड है उस पर थोड़ा सा फुल स्टॉप लगाना चाहिए। आप अपने अकॉर्डिंग जो है चीज़ों को ऊपर नीचे कर सकते हो क्योंकि आप रियल टाइम पे अपने हार्ट की मेजरमेंट ले रहे हो। इनफैक्ट ये जो smart watches होती है आपके फ़ोन के साथ सिंक्ड रहती है, एक ऐप के अंदर आपके पूरे महीने भर का डाटा रहेगा कि आपने कितनी डीप स्लीप ली है, आपने, आपके हार्ट बीट कितनी नॉर्मल रहती है, ऐसा सारा डाटा रहता है। तो आप उसके अकॉर्डिंग जो है खुद देखते हुए चीज़ों को ऊपर नीचे कर सकते हो, चाहे एक्सरसाइज कंटिन्यू कर सकते हो। इतना ही नहीं, अगर मैं बात करूँ स्ट्रेस के बारे में तो यहाँ पर स्ट्रेस का बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है क्योंकि इकोनॉमिक्स टाइम के एक आर्टिकल के अकॉर्डिंग 83% इंडियंस जो है एक अच्छे खासे स्ट्रेस लेवल में रहते हैं अगर कंपेयर करें एक अच्छी खासी सिटीज़ से या फिर अच्छी खासी कंट्रीज से, चाहे जर्मनी हो, यूएसए हो या फिर फ्रांस हो, इन सबसे कंपेयर करते हैं तो हम इंडियंस जो है ज़्यादा स्ट्रेस में रहते हैं। और 33% एडल्ट्स, यहाँ पर ध्यान देना बहुत ही बड़ा नंबर है, 33% एडल्ट्स जो है हाई स्ट्रेस के अंदर रहते हैं। और अगर आपको नहीं पता कि हाई स्ट्रेस से क्या होता है तो डाइजेशन इशू रहते हैं, आपको इंसोमेनिया हो सकता है, मतलब आपको सोने में प्रॉब्लम हो सकती है, और ऐसी दुनिया भर की प्रॉब्लम, एक्ने, हेडेक और इतनी सारी प्रॉब्लम हो जाती है सिर्फ और सिर्फ स्ट्रेस की वजह से। आप जो थोड़ा बहुत सोच जाते हो वो नॉर्मल नहीं होता भाई। तो इन चीज़ों को अगर मैं देखते हुए चलूँ तो एक अगर आपके पास लेटेस्ट अच्छी smart watch है तो आप जो है अपने स्ट्रेस को रियल टाइम पे मेजर कर सकते हो और ये चीज़ आपको खुद से ध्यान में रखनी पड़ेगी। अब ऐसा भी नहीं है कि smart watch ऑटोमेटिकली आपका स्ट्रेस व्रेस सब कुछ कैलकुलेट करके बैठे रहेगी, आपको कुछ चीज़ें खुद मैनुअली भी करनी पड़ेगी। आपको मैनुअली दिन के अंदर अपना स्ट्रेस नापना पड़ेगा जिससे आप अच्छा खासा डाटा अपने पास रख सको। और बहुत ही शॉकिंग बात है गाइज ये, मतलब मेरे को अपनी बॉडी में बिल्कुल भी कुछ ऐसा फील नहीं हो रहा था कि मैं स्ट्रेस में हूँ, बट हाँ मैं थोड़े से स्ट्रेस में ज़रूर था। और उसी टाइम पे भाई योगा जिंदाबाद, मैंने योगा स्टार्ट किया, ब्रीदिंग एक्सरसाइजेज जो होती है और साथ के साथ एक्सरसाइज और वर्कआउट भी किया और मेरा स्ट्रेस लेवल ऑटोमेटिकली ठीक होने लगा। तो यहाँ से मैंने सीखा यार कि एक्चुअल में अगर आपके पास एक ऐसी टेक्नोलॉजी है आपके रिस्ट के अंदर ही जो आपको रियल टाइम पे सारा डाटा देती रहेगी तो आपका लाइफस्टाइल सुधरेगा। बस ये है कि आपको सच में विलिंगली अपनी मर्जी से इन चीज़ों को करना पड़ेगा मेजर, और आपको खुद का ध्यान रखना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर एक चीज़ रिपीट करना चाहूँगा, अगर आपके पेरेंट्स किसी भी डिजीज़ से, हार्ट डिजीज़ हो या फिर स्ट्रेस हो, से गुजर रहे हैं तो आप मेरे हिसाब से आपको उनको एक smart watch गिफ्ट करनी चाहिए और उनको फोर्स भी करना चाहिए इसको यूज़ करने के लिए, क्योंकि सच में मतलब मैं भी काफ़ी बार ऐसा होता है कि इसको उतार देता हूँ क्योंकि चार्जिंग करने में कभी आलस आ जाता है, तो ये भी एक इशू रहता है। मेरे हिसाब से ये बहुत ही बड़ी टेक्नोलॉजी है और हर किसी को ध्यान देना चाहिए। अब नेक्स्ट मैं बात करना चाहूँगा प्रोक्रास्टिनेशन के बारे में। अब इसका मतलब क्या होता है, ये हमारे यूथ के मतलब की चीज़ है इसका मतलब होता है, अगर गूगल डिक्शनरी में बताऊं, the action of delaying और पोस्टपोनिंग समथिंग। मतलब कि अगर आप कोई काम कर रहे हो बट आपने कुछ फालतू में मतलब उसको पोस्टपोन करे जा रहे हो अपने ज़रूरी काम को और फालतू की चीज़ें कर रहे हो, इसका सीधा मतलब ये है। और हम लोग ये बहुत ज़्यादा करते हैं, लाइक मेरे साथ बहुत ज़्यादा होता है कि हाँ भाई मैंने फ़ोन खोला टाइम देखने के लिए और साथ के साथ फिर मैंने Twitter भी खोल दिया, व्हाट्सएप भी, Instagram भी, Facebook भी, और मैं अराउंड 15-20 मिनट बाद वापस आता हूँ अपने काम के ऊपर और मैं पूरा डिस्ट्रैक्ट हो चुका होता हूँ। तो ये भी एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम होती है। और अगर आपके पास एक smart watch है तो सारी नोटिफिकेशन टाइम तो ऑब्वियसली smart watch के अंदर दिखेगा ही दिखेगा, तो इससे आप प्रोक्रास्टिनेशन से बच सकते हो। ट्रस्ट मी, मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है। मेरे फ़ोन का स्क्रीन ऑन टाइम अगर आप देखोगे तो पहले जो है मैं छः छः घंटे फ़ोन पे लगा रहता था, फिर चार घंटे पे शिफ्ट हो गया। दो घंटे कम होना बहुत ही ज़्यादा रहता है पूरे दिन का। तो ये चीज़ मेरे को बहुत ही बेनिफिट वाली लगी। अब मैं यहाँ पर ये नहीं बोल रहा कि इससे एडिक्शन खत्म होएगी फ़ोन की, क्योंकि मैं यहाँ पर smart watch की एडिक्शन डलवा रहा हूँ और जो है स्मार्टफोन की कम करवा रहा हूँ, तो यहाँ पर ये भी डिफरेंस है। बट हाँ, मैंने नोटिस किया है कि मैं कम फ़ोन को खोलता हूँ अगर मेरे हाथ में smart watch रहती है। इसके पीछे बहुत सारा रीज़न है। अगर मैं यहाँ पर कॉल्स के बारे में बात करूँ तो मैं एक smart watch से एक फ़ोन कॉल भी ले सकता हूँ, उससे अगर थोड़ी बहुत बात करनी हो वो भी कर सकता हूँ, या फिर मैं डिक्लाइन भी कर सकता हूँ और उसको टेक्स्ट के थ्रू रिप्लाई भी कर सकता हूँ। तो ये मुझे बहुत ही बेनिफिट वाली चीज़ लगी। इनफैक्ट अगर आपके पास कोई व्हाट्सएप आता है फिर टेक्स्ट मैसेज आता है तो आप उनको छोटे मोटे रिप्लाई जो है smart watch से भी कर सकते हो। तो ऐसे जो है आपका फ़ोन बार बार खुलने का टाइम मतलब कम हो जाता है, मतलब आप कम फ़ोन खोलते हो। और नोटिफिकेशंस तो मेरा फेवरेट पार्ट है, आपको सारे ईमेल्स की नोटिफिकेशन आएगी, आपको जितनी भी ऐप्स है आपके फ़ोन के अंदर वो सारी की सारी नोटिफिकेशन आपको इस वॉच के अंदर भी देखने को मिलेगी। तो मुझे ये बेनिफिट वाली चीज़ लगी है। लाइक मैं सच में बहुत ही कम फ़ोन खोल रहा था। बट एक बात मैं आप लोग को बता देता हूँ, अगर आप मीटिंग में हो और आपको बहुत ज़्यादा नोटिफिकेशन आती है तो हो सकता है कि आप सामने वाले बंदे से बात कर रहे हो और बार बार ऐसे आप अपनी smart watch चेक करो, तो ऐसा थोड़ा सा रूड भी हो जाता है। मेरे साथ हुआ था पर्सनली, तो इस बात का भी ध्यान रखने वाली बात होती है कि किस टाइम पे आपको नोटिफिकेशन देखनी है और किस टाइम पे नहीं। ये ऑटोमेटिकली आपको धीरे धीरे जो है आप अपने आप को अडेप्ट कर लोगे इस चीज़ के लिए। बाकी लेटेस्ट smart watch में एक और अच्छा फीचर डाल दिया गया है, वो है नेविगेशन का। अगर आप जो है नॉर्मली चल रहे हो, कहीं पर भी किसी फॉरेन जगह पर ट्रैवल कर रहे हो, तो आप अपनी smart watch से नेविगेशन भी कर सकते हो। आपको अपना फ़ोन लेकर ऐसे घूमना नहीं पड़ेगा, आप जस्ट अपनी वॉच में थोड़ी थोड़ी देर बाद देख सकते हो और वो डिक्टेट भी करती रहेगी। तो ये भी काफ़ी लोगों को बेनिफिट वाली चीज़ लगती है। बाकी अगर आप बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग करते समय म्यूजिक सुनते हो तो यहाँ पर जो है बहुत सारे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है smart watch के अंदर। प्ले पॉज कर सकते हो, ट्रैक को बैक या फॉरवर्ड कर सकते हो, वॉल्यूम एडजस्ट कर सकते हो, आपको बार बार फ़ोन नहीं निकालना पड़ेगा। बाकी एक और मेरे को बहुत अच्छी चीज़ लगती है इन smart watch के अंदर, वो सारियों में मिल जाता है कि अगर आपका फ़ोन जैसे लगा लो किसी रजाई के नीचे आप रख कर भूल गए या फिर कहीं पे भी रख कर भूल गए, तो आप है ना फाइंड my phone के थ्रू इसको मतलब रिंग करवा सकते हो अपने फ़ोन से, चाहे वो साइलेंट पे क्यों ना हो आपका फ़ोन। तो ऐसे जो आपको अपना फ़ोन ढूंढने में भी बहुत ही सहायता करता है एक smart watch. तो मुझे ये बहुत मतलब बेनिफिट वाली चीज़ लगती है, मैं अपना फ़ोन कहीं पे भी रख के भूल जाता हूँ। और मैंने एक और चीज़ नोटिस की है कि अगर मैं रेगुलरली smart watch पहनता हूँ तो मेरे फ़ोन की बैटरी भी लंबी चलती है। उसके पीछे सिंपल सा रीज़न है कि मैं कम फ़ोन को खोलता हूँ तो ऑटोमेटिकली बैटरी भी ज़्यादा चलती है। तो अगर आप एक अच्छी खासी ट्रैवलिंग में हो तो मेरे हिसाब से smart watch पहन के चलना एक अच्छा डिसीजन रहेगा। ऑब्वियसली आपको दो चीज़ें चार्ज करनी पड़ेगी, बट ये है कि आप थोड़ा सा सराउंडिंग्स पर अपना ध्यान रखोगे, सबसे मेन बात अवेयरनेस आपको ज़्यादा होगी और आपके फ़ोन की बैटरी भी लंबी चलेगी। और वहीं पे अगर मैं बात करूँ एक लास्ट चीज़ के बारे में जो कि इंपॉर्टेंट फीचर है, वो है फिटनेस का। लाइक like, वैसे तो फिटनेस ट्रैकर अलग से आते हैं जिनके अंदर ये सारे ऑप्शन नहीं होते जो मैंने आप लोग को अभी तक बताए हैं, बट हाँ फिटनेस ट्रैकर भी आप खरीद सकते हो अगर आपको फिटनेस का बहुत ज़्यादा शौक है, अगर आप मेज़र करना चाहते हो कि आप कितने स्टेप्स चले हो, आपने कितनी कैलोरीज बर्न करी है, तो वो आजकल जो है पंद्रह, दो हज़ार फिर ढाई हज़ार वाले फिटनेस ट्रैकर के अंदर भी आपको ये सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। काफ़ी सारे ऑप्शन अवेलेबल है शाओमी और रियलमी के, तो आप उनमें से कोई भी एक पिक कर सकते हो। बट इसमें अच्छी बात यह है क्योंकि आपकी हार्ट बीट भी मेजर हो रही है, तो उस चीज़ से ना काफ़ी प्रिसाइज डाटा निकल कर आता है इन महंगी वाली के अंदर। तो फिटनेस वाले केस के अंदर ये महंगी वाली smart watches कुछ एक्स्ट्रा फंक्शनैलिटी तो नहीं देती, हाँ बस थोड़ी बहुत दे देती है अगर आप ऐप्स ऐप्स डाल लेते हो कुछ एक्स्ट्रा। बट हाँ जो फिटनेस ट्रैकर है और जो ले, लेटेस्ट महंगी smart watches है वो मैं आपको इक्विवेलेंट बोलना चाहूँगा। आप अगर सिर्फ फिटनेस पर ध्यान देना चाहते हो तो अपना पैसा बचाओ और दो हज़ार तक का कोई फिटनेस ट्रैकर ले लो, वो भी अच्छा ऑप्शन रहता है। नहीं तो मैं बस ये भी आप लोग को ऐड कर कर बता देता हूँ कि आप फिटनेस भी ट्रैक कर सकते हो। और मैंने सच बताऊँ तो खरीदी है सिर्फ और सिर्फ जिम जाने के लिए थी कि जिम जाते समय जो है मैं अपनी हाई इंटेंसिटी जब मैं वर्कआउट करूँगा तो मैं उसको अच्छी तरीके से मेज़र कर सकता हूँ। और ना इसके अंदर एक रिंग्स घुमाने का रहता है, थोड़ा सा मतलब टारगेट रहता है, तो थोड़ा सा मोटिवेट भी करता है कि हाँ भाई तुझे इतने स्टेप चलने हैं और तुझे इतनी देर खड़ा रहना है, तो ये भी एक बेनिफिट वाली चीज़ है। बाकी मुझे ना smart watches के अंदर एक और बेनिफिट वाली चीज़ लगती है, वो ये है कि अगर ये नोटिस करती है वॉच कि आप बहुत देर से बैठे हुए हो तो ये आपको बताएगा कि भाई खड़े होने की ज़रूरत है, तो बहुत देर से बैठा हुआ है, बॉडी बहुत इनएक्टिव हो चुकी है, तो थोड़ा सा वॉक कर कर आ जाओ और तब बैठ जाओ। मुझे बहुत बेनिफिट वाली चीज़ लगी थी गाइस, सच में मुझे रियलाइज़ नहीं हुआ था क्योंकि जब मैं यूट्यूब पे काम करता हूँ, आप लोग को पता है यार वीडियो की रिसर्च के अंदर, वीडियो एडिटिंग के अंदर हम है ना बहुत देर चेयर पे बैठे रह जाते हैं बिना रियलाइज़ किए हुए कि हाँ भाई मैं अभी तक खड़ा नहीं हुआ हूँ, और ये चीज़ मेरे साथ हुई है। और इस मतलब smart watch ने ना मेरे को रियलाइज़ कराया है कि मैं कितना इनएक्टिव रहता हूँ अगर ये ना हो तो। बाकी वहीं पे आप लोग को बता देता हूँ मैं कि एक ब्रीदिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। अगर आप दिन में सिर्फ एक मिनट के लिए इस फास्ट लाइफ से हटकर जस्ट एक मिनट के लिए आप अपने अपने लिए टाइम निकालो और लंबी लंबी सांस लो, मतलब ब्रीदिंग करो आराम से, तो आपका स्ट्रेस लेवल कम होगा, आपको एक बेटर मोटिवेशन रहेगी, आपके अंदर एक अलग एनर्जी रहेगी। और अच्छी बात यह है कि smart watch जो है आपको ब्रीथ करवाना याद दिलाती है, लाइक ब्रीदिंग एक्सरसाइज करवाना याद दिलाती है। तो ये भी एक बहुत ही अच्छी फंक्शनैलिटी रहती है इन सारी smart watches के अंदर। तो ये सारे रीज़न थे जो मैं चाहता हूँ कि आप लोग जो है अगर हो सके, कोई फोर्स नहीं है, अगर हो सके आपका बजट है तो इसके ऊपर थोड़ा सा इन्वेस्ट करो और पूरी कोशिश करना कि आप इसको रेगुलरली चार्ज करो और पहनो, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। लाइक हम लोगों ने सिर्फ आज तक सुना है कि हेल्थ is wealth और ये एक्चुअली में मीन करती है, तो और नहीं तो अपने पेरेंट्स को गिफ्ट करो, मैं तो यही रिकमेंड करूँगा। काफ़ी अच्छी टेक्नोलॉजी है और मैं चाहता हूँ यार कि सस्ती आए ये टेक्नोलॉजी, और भी सस्ती आए, जिससे लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा खरीदे और ज़्यादा से ज़्यादा अपनी हेल्थ के ऊपर ध्यान दे। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। बस यही मैं आप लोगों के साथ कवर करना चाहता था, यही सारी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता था। होप आपको इन्फॉर्मेशन जो है थोड़ी सी रेलेवेंट लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, और अगर लगी है तो प्लीज़ लाइक कर कर ज़रूर जाना और सब्सक्राइब करके हमारी टैगिंग ज्वाइन कर हम लोग क्वालिटी भी रखते हैं। अगले मिलते हैं, thanks for watching.